Hello students, Edu Villa Point channel में आपका स्वागत है। आज हम शुरू करेंगे शिक्षा निदेशालय की तरफ से दिया गया Sikkim Project, और यह प्रोजेक्ट काफ़ी आसान होने वाला है। इसको मैंने आपके लिए बहुत ही आसान बनाया है। यह इंटरेस्टिंग भी होगा क्योंकि सिक्किम भारत का बहुत ही प्यारा राज्य है और इसको अगर हम पर्यटन की दृष्टि से देखें तो सिक्किम में पर्यटन के बहुत से संभावनाएं हैं और वहाँ सीन एंड सीनरी भी जो है वो काफ़ी अच्छी है। सिक्किम पहाड़ों से घिरा राज्य है, उसके बगल में हिमालय होने की वजह से उसमें खूबसूरत छटाएँ बनती हैं और बहुत ही अच्छे अच्छे सीन सिक्किम में मिलते हैं। सिक्किम की जो संस्कृति है यह बहुत ही अच्छी है और आप देखेंगे तो वहाँ हमारे यहाँ उत्तर भारत के जो लोग हैं और जिनका रहन सहन है उनके अपेक्षा थोड़ा सा अलग उनका रहन सहन है, पहनावा में भी थोड़ी सी भिन्नता है और सिक्किम का इतिहास भी बहुत आसान है। तो इस तरह से मैंने उसके सारे बातों को आपके लिए कंटेंट बनाया है और ये सारे कंटेंट मिलाकर Sikkim Project में मैंने डाला है। आप चाहें तो इसमें से भी ले सकते हैं और मैंने और भी बहुत सारे कंटेंट इसमें डाले हैं। ये कुल मिलाकर 18-19 पेज में हुआ है जो कि आप के लिए पर्याप्त है और आप इससे अपने प्रोजेक्ट को बहुत ही आसान तरीके से बना सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं और सबसे पहले हम देखते हैं कि भारत में सिक्किम कहाँ है। भारत के मैप पर पहले हम सिक्किम का मैप देखते हैं तो आप ये देख सकते हैं कि ये पूरा भारत का मैप है और इसके बीच में यहाँ जो भारत का जो उत्तर पूर्वी क्षेत्र है वहाँ पर अंगूठे के आकार का यह रेड कलर का जो मैप किया गया है यह सिक्किम है। अब उसके बाद सिक्किम से संबंधित कुछ हम विशेष जानकारी एक एक वर्ड में ले लेते हैं कि सिक्किम राज्य की राजधानी गंगटोक है और सिक्किम का सबसे बड़ा शहर भी गंगटोक है। यहाँ की जनसंख्या मात्र छः लाख दस हज़ार पाँच सौ सतहत्तर है, बहुत ही कम जनसंख्या है। और घनत्व तो छियासी व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है, घनत्व भी काफ़ी कम है। और पूरे राज्य का क्षेत्रफल सात हज़ार छियानवे वर्ग किलोमीटर है और यहाँ चार जिले हैं, मतलब चार जिलों से बना राज्य है यह। और यहाँ की जो राजभाषा है वह अंग्रेजी, भूटिया, गुरुड़, गुरुंग है, लोपचा, लिम्बू, मगर, मुखिया, नेपाल भाषा, राई, शेरपा और तमांग है। इसका गठन 10 अप्रैल 1975 को हुआ था और ए, सरकार यहाँ पर सिक्किम सरकार कार्य करती है। राज्यपाल यहाँ के गंगा प्रसाद हैं और मुख्यमंत्री प्रेम सिंह तमांग हैं।
यहाँ के विधानमंडल की बात करें तो यहाँ एक सदनीय विधानसभा है जिसमें बत्तीस सीटें हैं और भारतीय संसद राज्यसभा की एक सीट है और लोकसभा की भी यहाँ एक सीट है। उच्च न्यायालय सिक्किम उच्च न्यायालय है, यहाँ पर एक ही उच्च न्यायालय है। और डाक सूचक संख्या यहाँ की सात सौ सैंतीस है और वाहन अक्षर एस के से लिखा जाता है, जैसे दिल्ली का डी एल से लिखा जाता है उसी तरह सिक्किम का एस के से लिखा जाता है। और I S O three one six six two I N S K इसका प्रमाणन है। उसके बाद हम सिक्किम के बारे में थोड़ी सी और जानकारी ले लेते हैं कि सिक्किम भारत के पूर्वोत्तर भाग में स्थित एक पर्वतीय राज्य है। अंगूठे के आकार का यह राज्य पश्चिम में नेपाल, उत्तर तथा पूर्व में चीनी तिब्बत स्वायत्त क्षेत्र तथा दक्षिण पूर्व में भूटान से लगा हुआ है। हम सिक्किम का मैप भी नीचे आपको दिखाएंगे। भारत का पश्चिम बंगाल राज्य इसके दक्षिण में है और अंग्रेजी, गोरखा, खस भाषा, लेप्चा, भुटिया, लिम्बू तथा हिंदी आधिकारिक भाषाएं हैं। हिंदू तथा वज्रयान बौद्ध धर्म सिक्किम के प्रमुख धर्म हैं। गंगटोक राजधानी तथा सबसे बड़ा शहर है। सिक्किम नामग्याल राजतंत्र द्वारा शासित एक स्वतंत्र राज्य था, मतलब यह पहले राजतंत्र द्वारा शासित था, परंतु प्रशासनिक समस्याओं के चलते तथा भारत से विलय के जनमत के कारण उन्नीस सौ पचहत्तर में एक जनमत संग्रह के अनुसार भारत में विलय हो गया। उसी जनमत संग्रह के पश्चात राजतंत्र का अंत तथा भारतीय संविधान की नियम प्रणाली के ढांचे में प्रजातंत्र का उदय हुआ सिक्किम में। सिक्किम की जनसंख्या भारत के राज्यों में न्यूनतम मात्र छः लाख दस हजार है, आपने देखा है, तथा क्षेत्रफल गोवा के पश्चात न्यूनतम है, मतलब इससे बड़ा गोवा है और उसके बाद ये दूसरे नंबर पर है। अपने छोटे आकार के बावजूद सिक्किम भौगोलिक दृष्टि से काफ़ी विविधतापूर्ण है। कंचनजंगा जो कि दुनिया की तीसरी सबसे ऊंची चोटी है, सिक्किम के उत्तरी पश्चिमी भाग में नेपाल की सीमा पर है और इस पर्वत चोटी को चको प्रदेश के कई भागों से आसानी से देखा जा सकता है। साफ सुथरा होना, प्राकृतिक सुंदरता, पूंची तथा राजनीतिक स्थिरता आदि विशेषताओं के कारण सिक्किम भारत में पर्यटन का प्रमुख केंद्र है। सिक्किम के जब आप सीन देखेंगे तो काफ़ी इंटरेस्टिंग है और बहुत ही मनोहारी है। ये सिक्किम का नक्शा है और आप इस नक्शे पर देख सकते हैं कि यहाँ इस साइड चीन और तिब्बत है, इस साइड भी चीन और तिब्बत है और यहाँ पश्चिम में नेपाल है। और ये जो आप पश्चिम उत्तर का प्रदेश देख रहे हैं तो इसी साइड में सिक्किम का कंचनजंगा है और ये दक्षिण में पश्चिम बंगाल है, फिर यहाँ भूटान से भी इसकी सीमा दक्षिण में, पूरब दक्षिण में मिलती है। और ये इसका गंगटोक राजधानी है, ये पूर्व सिक्किम कहलाता है, ये पश्चिम सिक्किम कहलाता है, ये उत्तर सिक्किम कहलाता है और ये दक्षिण सिक्किम कहलाता है। तो इस तरह से हमने सिक्किम का मैप भी देख लिया।
और ये हैं सिक्किम के मुख्यमंत्री प्रेम सिंह तमांग, ये सिक्किम के मुख्यमंत्री हैं। और उसके बाद है सिक्किम के राज्यपाल श्री गंगा प्रसाद, तो ये सिक्किम के राज्यपाल हुए। और अब हम देखते हैं सिक्किम का भूगोल। सिक्किम का भूगोल क्या है? तो सिक्किम के पश्चिम में हिमालय की चोटियां, सिक्किम राज्य एक पूरा पर्वतीय क्षेत्र है। मतलब सिक्किम के पश्चिम हिमालय की चोटियां हैं और सिक्किम राज्य पूरा पर्वतीय क्षेत्र है। पूर्वोत्तर भाग में स्थित, मतलब भारत के जो पूर्वोत्तर भाग में है सिक्किम दक्षिण में पश्चिम बंगाल से घिरा है और इसके दक्षिण पूर्व में भूटान के साथ मैंने आपको मैप में दिखाया है। पश्चिम में नेपाल और चीन के तिब्बत स्वायत्त क्षेत्र में उत्तर पूर्वी हिस्से पर अपनी सीमा साझा करता है, मतलब कि ऊपर में चीन की सीमाएं हैं। विभिन्न जगहों पर समुद्री ऊंचाई 280 मीटर मतलब 920 फीट से आठ हज़ार पाँच सौ अंठावन मीटर मतलब अट्ठाईस हज़ार फीट तक की है। अगर यहाँ की सबसे ऊंची चोटी की बात करें तो वह कंचनजंगा है, जो कि भारत की सबसे ऊंची चोटी भी मानी जाती है। उसके बाद सिक्किम का ज़्यादातर हिस्सा पहाड़ी होने की वजह से खेती के लिए उपयोगी नहीं है। इसके बाद भी कुछ ढलान वाले क्षेत्रों को खेती में बदल दिया गया है। और सिक्किम की पहाड़ी तरीके से खेती होती है। सिक्किम का कुल क्षेत्रफल सात हज़ार वर्ग किलोमीटर के लगभग है। सिक्किम की कुल आबादी छः लाख है, यह हमने आगे भी देखा है। और सिक्किम के ज़्यादातर क्षेत्रों में पहाड़ी ग्रीष्मकाल सुखदायक है, क्योंकि यहाँ का तापमान 28 डिग्री से ज़्यादा नहीं है। राज्य का एक तिहाई हिस्सा घने जंगलों से घिरा हुआ है, मतलब ये इस तरह के जंगल सिक्किम में मिलते हैं। और यहाँ देख रहे हैं कि पहाड़ों के ऊपर बादल भी दिख रहे हैं, मतलब ये सारे पहाड़ काफ़ी ऊंचाइयों पर है। तो सिक्किम की कितनी मनोहारी छटा है, आप इस बात को जान सकते हैं। इसके बाद है सिक्किम की संस्कृति, कल्चर को देखें सिक्किम को, तो सिक्किम की संस्कृति समृद्ध है, सांस्कृतिक विरासत है सिक्किम की, जो हिंदू धर्म की परंपरा और बौद्ध धर्म के लेपचास के साथ मिश्रित होने से बनती है। क्योंकि सिक्किम में बौद्ध धर्म का पालन किया जाता है, उनके त्यौहार सरल, कर्म भरे हुए और अधिक रंगीन होते हैं। सिक्किम के ज़्यादातर स्थानों में बौद्ध उत्सव जैसे द्रुक प्रेसी, पांग लुबसोल, सागा दावा, लासोंग, दासोन को बड़े व्यापक रूप से मनाया जाता है। और मठ के आंगनों में लामा द्वारा सिक्किम का मास्क नृत्य पूर्वोत्तर भारत में सबसे रंगीन नृत्यों में से एक माना जाता है, जिससे यहाँ की रंगीन संस्कृति का सच्चा सार दिखाई देता है। और पश्चात रॉक संगीत यहाँ घरों में, भोजनालयों में, गैर शहरी इलाकों में देखी जा सकती है। ये तो हर जगह देखने को मिल रही है। हालांकि हिंदी संगीत ने भी लोगों में अपनी एक जगह बनाई है। नेपाली रॉक संगीत तथा पाश्चात्य संगीत पर नेपाली काव्य भी लोगों में काफ़ी लोकप्रिय है। फुटबॉल एवं क्रिकेट सिक्किम के प्रमुख खेल हैं। अगर हम बात बात हम यहाँ के व्यंजन की करें, जैसे थुकपा, चाउमीन, थानतुक, फाकतू, ग्याथुक, वांटन, यह कभी लो, यह कभी लोकप्रिय हैं, काफ़ी लोकप्रिय हैं। और इसके अलावा भा, भाप से पके सब्जियों से भरे पकौड़ियाँ, सूप के साथ परोसा हुआ भैंस या सुअर का मांस लोकप्रिय लघु आहार है। मतलब इसको नाश्ता कर सकते हैं कि नाश्ता में ये लोग लेते हैं। इसके अलावा राज्य में बियर, व्हिस्की, रम और ब्रांडी का सेवन भी काफ़ी किया जाता है। ठंडा प्रदेश है इसलिए वहाँ पर इन सभी चीज़ों का सेवन व्यापक रूप में किया जाता है। सिक्किम के ग्रामीण इलाकों में घर हैं जो मुख्य रूप से बा कड़े बांस और ढांचे पर लचीले बांस का आवरण डालकर बनाए होते हैं। इन घरों में ऊष्मा का संरक्षण करने के लिए इस पर गाय के गोबर का लेप लगाया जाता है। उससे क्या होता है कि घर अंदर से गर्म होते हैं। और सिक्किम के अधिक ऊंचाई वाले क्षेत्रों में ज़्यादातर लकड़ी के घर बनाए जाते हैं। ये देखिए, ये सिक्किम का कल्चर है, कितना साफ सुथरा और रंग बिरंग यहाँ पर कोई भी उत्सव होता है। और सिक्किम के इतिहास की बात करते हैं तो सिक्किम का सबसे प्राचीन इतिहास आठवीं सदी में मिलता है, जब बौद्ध भिक्षु गुरु रिनपोचे ने सिक्किम का दौरा किया था और ऐसा लिखित प्रमाण मिलता है कि उन्होंने बौद्ध धर्म का प्रचार किया। सिक्किम का आधुनिक इतिहास तेरहवीं शताब्दी से प्रारंभ होता है, जब लेप्चा प्रमुख थेकोंग थेक और तिब्बत के राजकुमार खे भूमसा के बीच भाईचारे का एक समझौता उत्तरी सिक्किम के काब लुंग लुंगसोक में हुआ। इसके बाद सोलह सौ इकतालीस में तिब्बत के लामा संतों ने पश्चिमी सिक्किम के युकसाम प्रांत की यात्रा की। यहाँ पर उन्होंने खे हुमसा के छठी पीढ़ी के वंशज फुंतसोग नामग्याल राजवंश का जन्म हुआ और उसके बाद तीन जनजातियाँ सोम, नाउंग और चांग राज्य में इस्तेमाल होने से पहले लेप्चा ने सत्रहवीं शताब्दी में सिक्किम पर आक्रमण किया और उस समय सिक्किम में राजशाही शासन अस्तित्व में था और सबसे प्रमुख राज्य चोगियों के पास था, जो राज्य के निर्विवाद शासक थे। जब ब्रिटिश हुकूमत देश में पहुंची तो सिक्किम के सम्राट ने नेपाली और भूटानी से लड़ने के लिए ब्रिटिश के साथ गठबंधन किया और उन्नीस सौ सैंतालीस में भारतीयों के आज़ाद होने पर यह राज्य भारत के अंतर्गत आ गया। फिर सन 1975 में सिक्किम भारतीय संघ का अभिन्न हिस्सा बन गया। तो इस तरह से हमने सिक्किम का इतिहास देखा और वहाँ की एक ऐतिहासिक इमारत देखी, राजवंश के समय का ये इमारत है और इसके भग्नावशेष अभी दिख रहे हैं। और उसके बाद हम बात करते हैं सिक्किम के उत्सव की। चूँकि जब हम Sikkim Project तैयार कर रहे हैं तो सिक्किम से जुड़ी बहुत सारी बातें हमारे पास होनी चाहिए। तो सिक्किम के उत्सव के बारे में बात करते हैं। सिक्किम के कल्चर हिंदी, सिक्किम के लोगों के लिए हिंदू धर्म एवं बौद्ध धर्म प्रमुख हैं। तिब्बती और सिक्किम के लोग एवं भूटान से आए लोग यहाँ बौद्ध धर्म का पालन करते हैं। सिक्किम में लगभग सभी धर्मों के लोगों के फेस्टिवल बड़े उत्साह से मनाए जाते हैं। हिंदू त्योहारों के साथ साथ नेपाली त्योहारें भी मनाए जाते हैं। सिक्किम के त्योहारों में द्रुगपेसी, पांगलूब सोल, लाहाबाब, ड्यूचेन ड्रुपका, सांगादावा, लांगसोंग, दासोन को बौद्ध धर्म में मनाया जाता है। और सिक्किम के महत्वपूर्ण त्योहारों में माघे संक्रांति, चैत्र दसाई, रामनवमी, दसई त्यौहार, सोनम, लोसुंग, नामसुंग, तेंदोल, हलोरुमफट, लोसर उत्सव, होली, रामनवमी, दुर्गा पूजा, दशहरा, दिवाली, क्रिसमस डे और नववर्ष प्रमुख हैं। इतना छोटा प्रदेश होने के बावजूद इतनी बड़ी संख्या में त्यौहार मनाए जाते हैं, यह इस राज्य की विविधता को दर्शाता है। मतलब यह राज्य अपने अंदर बहुत ही विविधता को समेटे हुए है और फिर भी एक होकर के काफ़ी शांतिपूर्ण माहौल में जीवन जी रहा है। उसके बाद सिक्किम की भाषा की बात करें तो सिक्किम की कल्चर हिंदी। वर्तमान में सिक्किम में कुल छह भाषाएं एक दूसरे से बात करने के लिए बोली जाती है। नेपाली राज्य की प्रमुख भाषा है क्योंकि नेपाली जनसंख्या का अधिकांश हिस्सा है और यह भाषा इंडो आर्य परिवार से निकली है। दूसरी लोकप्रिय भाषा भूटिया है जो तिब्बती बर्मन परिवार से निकली है। अन्य भाषाओं में लेप्चा, शेरपा, लिम्बू, इन सभी भाषाओं को वह स्कूलों में पढ़ाया जाता है। और उसके बाद राज्य में पर्यटन की बात करते हैं और पर्यटन तो मुख्य रूप से सिक्किम में काफ़ी इंटरेस्टिंग है क्योंकि यह यहाँ की जो प्राकृतिक छटा है वह बहुत ही खूबसूरत है। घाटियों और पर्वतमालाओं और अव्वल सांस्कृतिक धरोहर के लिए जाना जाता है सिक्किम। यहाँ के लोग शांति प्रिय के कारण यह राज्य पर्यटकों के लिए स्वर्ग है। राज्य सरकार पर्यटन को बढ़ावा दे रही है और वे सभी सुख सुविधाएं दे रही है ताकि यहाँ आने वाले पर्यटक सिक्किम की जीवन, सिक्किम की कल्चर, हिंदी सिक्किम अपने हरे भरे पौधों, जंगलों, दर्शनीय शैली और धरोहर को समझ सके। और पर्यटन उद्योग की संभावनाओं को देखते हुए राज्य सरकार दक्षिण सिक्किम में चैमचै गांव में Himalayan centre for adventure tourism की स्थापना की है। सिक्किम का प्रमुख माने जाने वाला बौद्ध मठ पेलिंग में स्थित पेमा से इसके अतिरिक्त पश्चिमी सिक्किम का तासदिंग मठ है जो सिक्किम के सभी मठों में सबसे पवित्र माना जाता है। इस राज्य का सबसे प्राचीन मठ युक्सोम है। यह लाहात्सुन चेनपो का व्यक्तिगत आश्रम था जो संभवतः 1700 ईस्वी में स्थापित किया गया था। उसके बाद कुछ अन्य प्रसिद्ध मठों में फोडोंग, फेनसांग, रुमटेक, नगाडक, तोलुंग, आहले, तुसुकलाखांग, रालोंग, लाचेन, एनचे। यहाँ का प्रमुख हिंदू मंदिर गंगटोक के मध्य में स्थित, जिसको ठाकुरबाड़ी के नाम से जानते हैं। इसके बाद पर्यटकों के लिए दक्षिण जिले में एक पवित्र गुफा भी है, जिसमें एक जगमाता भी शिवलिंग मौजूद है और राज्य में पर्यटकों के लिए कुछ गुरुद्वारे और मस्जिदें भी मौजूद हैं। तो बच्चों इस तरह से हम सिक्किम की बहुत ही प्राकृतिक छटाओं का फोटो नेट से ले सकते हैं और कंटेंट नेट पर भी उपलब्ध हैं। आप उनको ऐसे सजाकर अपने लिए ए फोर साइज के पेपर पर भी Sikkim Project बना सकते हो। ये सारे फोटो आप प्रिंट करवा सकते हो। ये सभी फोटो नेट पर अवेलेबल हैं। बस सिक्किम के फ़ोटो आपको टाइप करने हैं, सारे मिल जाएंगे। आपको सिक्किम के प्राकृतिक फ़ोटो लेने हैं, सिक्किम के राजनीतिक फ़ोटो लेने हैं, सिक्किम के महलों के फ़ोटो लेने हैं, सिक्किम के मठों के फ़ोटो लेने हैं, सारे फ़ोटो नेट पर अवेलेबल हैं, आप उनको नेट से ले सकते हैं। उसके बाद यहाँ सिक्किम की वेशभूषा, तो हमने देखा है कि सिक्किम की कल्चर हिंदी और सिक्किम में लेप्चा, भूटिया और नेपाल के तीनों समुदाय अलग अलग वेशभूषा पाई जाती है। सिक्किम की पुरुष वेशभूषा अलग है। इस राज्य में लेप्चा पुरुषों की पारंपरिक वेशभूषा थोकवा कोरोदम होती है, जिसमें एक सफ़ेद पाजामा, एनहत्से, एक लेप्चा शर्ट और संबो टोपी आदि शामिल होते हैं। पुरुषों की पोशाक की बनावटी खुरदरी और लंबे समय तक चलने योग्य होती है, जबकि भूटिया पुरुषों की पारंपरिक वेशभूषा में खो शामिल होता है, जिसको बाखू भी कहते हैं। और उसके बाद है सिक्किम के एक अन्य नेपाली पुरुष में चूड़ीदार पजामा, एक शर्ट जो कि दौरा शामिल होता है, जो सुरवल के ऊपर खुद को पहनते हैं। यह आसकोट, कलाई कोट और उनकी बेल्ट से जुड़ा होता है, जिनको पटुकी भी कहा जाता है। उसके बाद है सिक्किम की महिला पोशाक क्या है, तो लेप्चा महिलाओं की पोशाक डमवम या डुमिडम है। लेप्चा महिलाओं द्वारा गहने, प्रवेश बालियां, नामचोक, लायक एक लयक, एक हार, ग्यार, एक कंगन आदि पहना जाता है। भुटिया महिला की सामान्य वेशभूषा में खो या बाखू, हंजू, एक रेशमी फुल स्लीव्स वाला ब्लाउज, कुशन, एक जैकेट, टोपी का एक अलग पैटर्न, संबो और सबचू आदि पहना जाता है। जबकि विवाहित भूटिया महिलाओं में पैंगडन, धारीदार एप्रॉन विवाहित भूटिया महिलाओं का पहनावा होता है। भूटिया महिलाओं के आभूषण येंचो, बाली, खाओ, हार, फारू, मोती आभूषण, दीव, सोने की चूड़ी और जोको अंगूठी आदि हैं। भूटिया लोग ज़्यादातर सोने के आभूषणों को प्राथमिकता देते हैं। अगर बात नेपाली महिलाओं की करें तो पचौरी, कपड़े का रंगीन टुकड़ा, सिर से कमर तक निलंबित, नृत्य प्रदर्शन के दौरान अलंकरण उपयोग होता है। अन्य मारवाड़ी, बिहारी, बंगाली या पंजाबी समुदाय सलवार, कमीज, दुपट्टा, साड़ी, ऊनी वस्त्र, पश्चिमी पोशाक जैसे जीन्स, टी शर्ट, पतलून आदि वेशभूषा भी होती हैं। और अगर तस्वीरों में देखें तो महिलाओं की तस्वीरें ऐसी होती हैं। आप यहाँ देख सकते हैं कि विभिन्न तरह के पहनावा में महिलाओं की तस्वीरें हैं और इस तरह ही महिलाएं यहाँ पोशाक पहनती हैं। उसके बाद उसके बाद बात आती है अंत में सिक्किम कैसे जाएं, how do you go to Sikkim. तो सिक्किम जाने के लिए यहाँ मार्गों का वर्णन किया गया है कि सिक्किम में हवाई अड्डा नहीं है। अगर हम हवाई जहाज़ से जाते हैं तो वहाँ कोई हवाई अड्डा नहीं है। सबसे नज़दीक हवाई अड्डा बागडोगरा हवाई अड्डा आई एक्स बी पश्चिम बंगाल में सिलीगुड़ी के पास में स्थित है। यह सिक्किम की राजधानी गंगटोक से 125 किलोमीटर दूर स्थित है। बागडोगरा दिल्ली और कोलकाता जैसे महानगरों से जुड़ा है, मतलब दिल्ली और कोलकाता से बागडोगरा डायरेक्ट फ्लाइट जाती है। और सड़क मार्ग से अगर जाते हैं तो न्यू जलपाईगुड़ी जो सड़क से गंगटोक से तीन घंटे दूर स्थित है। दार्जिलिंग, कालिम्पोंग और सिलीगुड़ी सीधे राज्य के गंगटोक और अन्य शहरों से भली भांति जुड़े हुए हैं। लेकिन मानसून के दौरान भूस्खलन और हिमस्खलन सड़क मार्ग कुछ समय के लिए बंद हो जाते हैं। और रेल मार्ग सिक्किम अभी तक रेल मार्ग से नहीं जुड़ा है। सबसे नज़दीक रेलवे स्टेशन न्यू जलपाईगुड़ी है। न्यू जलपाईगुड़ी स्टेशन कोलकाता और दिल्ली सहित भारत के प्रमुख शहरों से रेल मार्ग से जुड़ा हुआ है। आप सिक्किम के खूबसूरत मार्गों को देख सकते हैं, किस तरह बर्फ में ढके मार्ग और पहाड़ी पर चढ़ने के ये सर्पीले रास्ते यहाँ दिख रहे हैं और यहाँ की यात्रा काफ़ी रोमांचकारी होगी। तो इस तरह से हमने देखा कि Sikkim Project काफ़ी आसान है और आप इसको नेट से फ़ोटो लेकर के बहुत ही आसान तरीके से ए फोर कागज़ पर बना सकते हैं और अपने क्लास में दाखिल कर सकते हैं, जमा कर सकते हैं। तो बच्चों इस तरह से आप को कोई भी परेशानी नहीं होने वाली है। आप हमारे साथ बना रहिए। आप हम दूसरे भाषा में भी आपको Sikkim Project अवेलेबल करवाने वाले हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.